नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 29 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में यह सरकारी नौकरी में है, साथ ही साथ अपना कुछ व्यापार भी करते हैं, तो जानना चाहते हैं आगे कितना कमा पाएंगे, क्या ये करोड़ों के मालिक बन पाएंगे। दूसरा, शादी के बाद की जिंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, सारे विषयों पर इनको जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा इसी वीडियो के माध्यम से। तो आपके जो ये क्वेश्चंस है करोड़पति को लेके, ये बहुत से लोगों का क्वेश्चंस रहता है, बहुत से लोग इस विषय पर जानना चाहते हैं। तो आज सारे के डाउट्स को हम क्लियर करेंगे कि हथेली पर ऐसी कौन सी अवस्था बनती है जिसको देख के हम ये चीज़ कह सकते हैं बहुत ही आराम से कि आप बहुत पैसे कमाओगे। करोड़ तो फिर भी छोटा रकम है पूरे लाइफ के लिए, उससे ज़्यादा ही कमाओगे। तो उन सारे विषयों पर हम विचार करेंगे। तो सबसे पहले आपकी पॉजिटिविटी को देखेंगे, फिर आपकी नेगेटिव चीज़ों को देखेंगे, फिर आपके क्वेश्चंस पर चलेंगे, चौथा आपके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो आज के वीडियो में थोड़ा डिफरेंट करते हैं, आपके पहले क्वेश्चंस को ही हम सुनते हैं जो आपके क्वेश्चंस थे, क्योंकि बहुत से लोग आस लगा के बैठे होंगे कि इस क्वेश्चन का मैं किस तरह से आंसर करता हूं। तो सब अपने हाथों को खोल के बैठ जाइए। अब समझाता हूं मैं कुछ बातें। देखो, मैंने जितना भी करोड़पति लोगों का हाथ देखा है उस पर कुछ एक्स्ट्रा योग अगर हम देखें तो ठीक है, होता है, अच्छी बात है, नहीं भी होता वो भी अच्छी बात है। लेकिन अगर नहीं है, अगर मैं नहीं का बात कर रहा हूँ, अगर कुछ एक्स्ट्रा योग नहीं है, जैसे फिश स्टार को लेके हो गया, और, और भी कुछ साइंस होते हैं जैसे आपके फिश स्टार और केतु पर फिश, जैसे और भी कुछ स्क्वायर्स होते हैं जो आपके हथेली पर बनती है। तो मूलतः यही क्या स्पेशल योग में हम चर्चा करते हैं। बेसिकली मैं तो इसी को मानता हूँ, फिश साइन हो गया, स्टार साइन हो गया, स्क्वायर साइन हो गया, और, और तो मैं साइंस मानता भी नहीं हूँ, क्योंकि इसके अलावा मेरे समझ से कोई और साइन होता नहीं। अब ज़बरदस्ती का बनाओ तो वो अलग बात है। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट साइंस जैसे त्रिशूल हो गए, फिर आपके ऊपर नीचे दोनों साइड त्रिशूल बन गए जो आपके सूर्य पर्वत पर ही बनते हैं, तो वो सब साइंस होते हैं। वो सब साइंस को मैं ठीक है उसको इंपॉर्टेंट उतना नहीं मैं लेता हूँ, लेकिन ये जो मूल साइन है जो आपको मूलतः पैसा देता है, फिश स्क्वायर और साथ ही साथ ट्रायंगल आपका स्टार साइन, ये सब आपका मूल साइन है। और जो भी ऑर्डिनरी साइन है उसमें बहुत साइंस होते हैं, जैसे वी नुमा आकृति हो गई, फिर आपके स्टार तो मैंने बता ही डाला, त्रिशूल नुमा आकृति हो गई, ये सब भी साइंस होते हैं। इसको हम यूनिक के कैटेगरी में नहीं रखते हैं। तो ये रहे अथवा ना रहे, मान लो अगर नहीं है आपके हाथ पर तो क्या आप पैसे नहीं कमाओगे? ये एक बड़ा क्वेश्चन है, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है लोगों का कि अगर मेरे हाथ पर ये साइन नहीं है तो क्या मैं पैसे नहीं कमा पाऊंगा? तो किसने कह दिया आप पैसे नहीं कमाओगे? बहुत ही आराम से कमाओगे। अब बात करते हैं कि ऐसे कौन से कॉमन चीजें मैंने करोड़पति के हाथ पर देखा है जो अगर आपके हाथ पर होगी तो आप पैसे कमाओगे। ये एक महत्वपूर्ण विषय है। तो देखिए, सबसे पहला चीज अगर हम बात कर ले तो आपके प्लैनेट्स जो कि आपके बेस होते हैं। अगर आप किसी भी हॉरोस्कोप को देखोगे तो मैं एक प्रूफ करने के लिए चीजों को बता रहा हूं। तो अगर आपकी बृहस्पति अच्छी कंडीशन में होगी, मान लो उच्च स्तरीय अवस्था में है या उच्च अवस्था में है और वो अच्छे घर का मालिक है, मान लो धन भाव का स्वामी है, धन भाव में ही बैठ गया जाके, तो वो बहुत बड़ा राजयोग बनाता है। तो कहीं ना कहीं प्लैनेट्स जो है ना वो बहुत मैटर करते हैं। तो वो मैं कॉमन साइंस की बात कर रहा हूं, जो चीज आपके हाथ पर होगा तो आप अमीर जरूर बनोगे। और आज के समय में करोड़पति बनना बहुत बड़ी बात नहीं है, आप बन सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप इसको बड़ा सोचोगे तो फिर वो अलग बात है। तो देखो, आपके सारे प्लैनेट्स, बृहस्पति हो गई, सैटर्न हो गई, फिर आपके सन मरकरी हो गई, और आपके दोनों मार्स और आपके चंद्रमा, आपके शुक्र, ये अगर आपके अच्छे कंडीशन में हो, निसंदेह बहुत ज्यादा राइज करेंगे आप लाइन में। आप किसी भी लाइन में बहुत राइज करेंगे, चाहे आप वो व्यापार कर रहे हो, जॉब कर रहे हो या कोई भी चीज कर रहे हो, उसमें आप राइज करोगे ही करोगे। अब बात करते हैं कि नहीं गुरुजी आप थोड़ा सा मुझे समझाइए कि मेरे हाथ पर अभी तो नहीं है, लेकिन अगर आगे चल के डेवलप होता है तो क्या मैं इससे ज़्यादा पैसा कमाऊंगा? मतलब कहने का संबंध है कि चलो आपने ग्रहों को देख के बता दिया कि आप करोड़पति बन जाओगे, नहीं, ग्रहों को देख के मैंने नहीं बताया, मैंने कुछ समझा रहा हूं, उसको समझ लो। तो अगर आपके प्लैनेट्स अच्छे कंडीशन में होंगे तो ये पहला नॉर्म्स हुआ। उसके बाद भी बहुत सी बातें होती हैं, इसी पर सारी चीज़ें होती है। यही अगर बढ़िया रहेगा ना तो लाइंस और साइंस ये तो डेवलप करने ही करने हैं, आज नहीं कल इसको डेवलप तो होना ही होना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसीलिए इस चीज़ को देखा जाता है, इसीलिए मैं इसको ज़्यादा तवज्जो देता हूं, क्योंकि मैंने 22 वर्षों का भी एक हाथ देखा था एक बच्चे का, उसके हाथ पर कुछ भी नहीं था, लेकिन सडनली 28 वर्ष पे बहुत लाइंस आ गई, लेकिन मैंने उसको कहा था कि तुम करोगे। तो वो चीज़ें कैसे हो गई, मैंने किस बेसिस पर ये चीज़ कहा, तो मैंने प्लैनेट्स देख के कहा कि प्लैनेट्स अच्छे हैं तो वो फिर तो फल तो मिलना ही है, और फल मिलेगा तो फिर वो साइंस बनने ही है। अब एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है इसका, आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे। जमीन आपका है, घर तो बना ही लोगे, आज बनाओ कल बनाओ, बनना तो है ही, बस वही समझ लो आप।
तो ये चीज़ पहला चीज़ हो गया। सेकेंड चीज़ की अगर हम बात करें तो लाइंस, लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले तो करते ही करते हैं, जो जनरली मुख्य रेखाएँ आपके हाथ पर होती हैं, जैसे आपकी जीवन रेखा, ये काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, और आपकी भाग्य रेखा ये भी काफ़ी सटीक होनी चाहिए, और आपकी माइंड रेखा भी अच्छी होनी चाहिए, आपकी हार्ट लाइन भी। अब देखो परफेक्ट तो नहीं होता सबके हथेली पर, ये बहुत मुश्किल है, लेकिन ये अच्छी अवस्था में हो, बैलेंस्ड अवस्था में हो, ज़्यादा कटकुट ना हो, ज़्यादा परेशान ना हो, इट मीन्स कि ज़्यादा कट ना हो, यव द्वीप, साथ ही साथ डिस्ट्रैक्शंस, फ्लड की लाइन से, ये सब कुछ भी ना हो हथेली पर, तो ये ना हो तो फिर बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ी बात है फिर। चलिए जी, तो ये लाइन संतुलित हो, प्लैनेट्स अच्छे हो आपके, और लाइंस में एक और लाइंस एड अप हम करते हैं, सूर्य रेखा, ये भी आपकी अच्छी होनी चाहिए, इसका भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके हथेली पर, इस बात का भी ध्यान देना, ये आपके एक्यूरेसी को दर्शाता है। मेरे समझ से अगर इतनी अवस्था आपके हथेली पर अच्छी हुई ना, अब थोड़ा स्ट्रेंथ की हम बात कर लेते हैं लाइंस पे, जैसे ही साथ पर है, पतली लाइंस हो, ये देखो पतली है और विजिबल हो, और भाग्य रेखा पतली हो और कंटिन्यू बेसिस पर लास्ट तक हो, या जितनी बड़ी ही हो बहुत अच्छी हो, समझ पा रहे हैं ना, बहुत अच्छी हो, बड़ी जितनी बड़ी हो, मान लो जैसे इस हाथ पर है, ये भाग्य रेखा काफी अच्छी है, आपके पचपनवें साल तक है, उसके आगे भी बढ़ रही है, लेकिन पचपनवें साल तक तो बहुत ज्यादा अच्छी है। तो मतलब आपने सुना होगा, देखा होगा कि समय था कि मैंने अपनी जिंदगी के तीसवें साल तक बहुत कमाया, चालीसवें साल तक बहुत कमाया, पैंतालीसवें साल तक बहुत कमाया, आज खा रहा हूं, मस्त हूं, कोई टेंशन नहीं है। वो कहां से आया? वो आपके भाग्य रेखा के स्ट्रेंथ से आया। उस पीरियड तक आपका भाग्य रेखा काफी शानदार अवस्था में होगा, इससे आया, समझ गए ना। तो ये चीजें हथेली पर होनी चाहिए, इतना रहेगा ना तो कोई बड़ी बात नहीं है करोड़पति बनना, कोई बड़ी बात नहीं, ये कंफर्म है, ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। अब इसके अलावा साइंस डेवलप करते हैं, पैसे का आगमन जिंदगी पर बढ़ता है, लाइंस बनते जाते हैं, कुछ क्लैरिटी के साथ बहुत अच्छे साइंस डेवलप करने लगते हैं, तो पैसे भी अनाप शनाप आने लगते हैं। तो उसके बाद बहुत सी चीज़ें होती हैं, लेकिन अगर एक बेस की बात करूं तो इतना काफ़ी है। इसके उपरांत आप आगे ही जाओगे, पीछे क्यों हटोगे, मैं एक बात कह रहा हूं आपसे। तो चलिए जी, ये एक कंसेप्ट को मैंने क्लियर किया आपका, और इनके भी कंसेप्ट कहीं ना कहीं यहीं पर से क्लियर हो गए अगर आप चीज़ों को समझेंगे तो। इनकी पॉजिटिविटी क्या है, प्लैनेट्स इनके काफ़ी अच्छे हैं, देखो सारे प्लैनेट्स बहुत अच्छे कंडीशन में है, पचहत्तर परसेंट राजयोग का फल है, बहुत होता है, बहुत होता है। अर्ली एज में इनको नौकरी मिल गई, कहाँ इनके हथेली पर हाथी घोड़ा या फिश कुछ भी था, कुछ भी नहीं था, फिर भी इनको जॉब मिल गई। क्यों मिल गई? रेखाएं संतुलित थी, भाग्य रेखा अच्छी थी, प्लैनेट्स आपके काफी अच्छे कंडीशन में थे, तो जॉब तो मिलना ही था, इसमें तो कोई दोराही वाली बात थी ही नहीं। तो इसीलिए कहते हैं सही तरीके से चीजों को समझो। पचहत्तर परसेंट राजयोग का फल मिल गया। अब उसके बाद हम बात कर ले, देखो कितनी बढ़िया जीवन रेखा है, कोई राहु रेखा नहीं है हाथ पर, जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट है और आगे आपकी भाग्य रेखा भी काफी जानदार है, मतलब खतरनाक है और स्ट्रांग आपकी सूर्य रेखा है। बुध रेखा भी फिलहाल अभी डेवलप कर रही है, थोड़ा समय लगेगा इसमें। तो मतलब ठीक है, जानदार अवस्था है, आप कमाओगे ही कमाओगे, पैसे तो कमाने ही कमाने हैं। हाँ, दिक्कत कहां पर है, ये एक बड़ी बात है। आप दिक्कत को लेके आते हैं तो पहले पॉजिटिविटी को समझो, फिर दिक्कत पर भी हम बात करेंगे। इनका एक क्वेश्चन था जीवन रेखा को लेके, बहुत छोटी प्रतीत हो रही है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो दिक्कत पे बात करेंगे, उपाय भी देंगे। तो पॉजिटिविटी ये इनके हाथ पर थी जो कि बहुत क्लैरिटी के साथ दिख रही थी। अभी नेगेटिविटी क्या है, देखो मेरे समझ से नेगेटिविटी तो है वो बहुत बड़ी है। ये जो नेगेटिविटी दो एज में है ना, ये तो बहुत खतरनाक है और ये एज सक्रिय है। ये क्या है ना, आपकी माइंड रेखा पर द्वीप है, एक यहां पर से मुझे फील हो रहा है, एक यहां पर से फील हो रहा है। मतलब आप 28 वर्ष की आयु से मानसिक दबाव में हैं, किसी ना किसी प्रकार के ज्यादा सोच रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, और ये कंटिन्यू आपके जिंदगी पर अगर इसको मैं ठीक से देखूं तो 35 में तो पीक पॉइंट स्टार्ट होगा, पीक एज स्टार्ट होगा, लेकिन ये कंटिन्यू बेसिस पर आपके बयालीस में साठ तक है। तो 42 इयर्स तक मानसिक दबाव के काफी अच्छे योग हैं आपके हथेली पर। यहां पर से व्यक्ति मानसिक दबाव में रहते ही रहते हैं, इसके रिगार्डिंग आपको उपाय करना ही पड़ता है, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो उपाय क्या कर सकते हैं आप इसके लिए, उसका चर्चा हम कर लेंगे। और जनरल उपाय की हम बात कर ले तो कम टेंशन लो, ज्यादा चिंता मत करो, सोचो कम। ऐसे में जिद्दी परिवर्तित डेवलप, जिद्दी परिवर्त परिवर्तन होता है, मतलब ऐसे व्यक्ति जिद्दी प्रवृत्ति के होते हैं, समझने की बात है। मतलब नेचर में एक परिवर्तन होता है, जिद ज्यादा आप आपके अंदर आता है, तो यहां पर से डिस्ट्रैक्शंस भी आते हैं काफी ज्यादा, बहुत सोचने लगोगे, बहुत परेशान रहोगे, कभी-कभी तो इतना फ्रस्ट्रेट हो जाओगे कि फ्रस्ट्रेशंस आप निकालने के लिए किसी से लड़ाई करोगे। तो ये द्वीप का एक असर है। तो इसके रिगार्डिंग एक उपाय मेडिटेशन का सहारा लो, बाकी कुछ एक आप मोती जरूर पहन लो, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। उसके उपरांत भी कुछ एक उपाय है जो हम चर्चा करेंगे, जो आपके लिए काफी कंपलसरी है। अभी डॉक्टर के पास आओगे, रेमेडी नहीं करोगे तो फिर क्या मजा। लाइफ पे आपको बहुत कुछ मिलना है, लेकिन ये जो डिस्ट्रैक्शंस है ना, ये कहीं ना कहीं ऑब्स्टेकल तो क्रिएट करेंगे ना, ये बहुत नॉर्मल है, इसमें कोई मैं कोई अलग बात नहीं कह रहा। मान लो आपका दिमाग शांत नहीं रहेगा, बहुत अपॉर्चुनिटी आपके जिंदगी पर आएगी, उसको तो आप ग्रैप ही नहीं करोगे, उसको तो आप वहीं पर छोड़ दोगे। तो इसको ठीक कर लो, बाकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पहली प्रॉब्लम ये थी। सेकेंड प्रॉब्लम बृहस्पति पे यहाँ पर से हल्की दबाव है, तभी आपकी विवाह भी विलंब से हो रही है, तभी आपका एक विवाह के लिए प्रश्न था। देखो शादी विलंब से होगी, लेकिन शादी के बाद की जिंदगी रहेगी अच्छी आपकी। और बृहस्पति चंद्रमा और ये आपकी तकरीबन अट्ठाईसवें वर्ष के बाद अच्छी है। हालांकि इस बृहस्पति के लिए भी मैं आपको एक रेमेडी दूंगा जो काफी जरूरी है आपके लिए करना। तो ये बेसिक दो नेगेटिविटी आपके हाथ पर थी, जिसके लिए मैंने आपको रेमेडी बताया, और कुछ और डिस्कशन मैं आपसे कर लूंगा जो काफी जरूरी है आपके लिए। अब उसके बाद का हम चर्चा करें जीवन रेखा को लेकर इनका प्रश्न था। तो जीवन रेखा को लेकर प्रश्न था कि गुरुजी क्या मेरी जीवन रेखा छोटी है, क्या मेरी अल्पायु है? ये एक इनका बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न था, ऐसे बहुत से लोगों का हो सकता है। तो मेरे समझ से तो ऐसा कुछ भी नहीं है और इस चीज को देख के ये टिप्पणी करना मूर्खता है, क्योंकि आपकी जीवन रेखा भी आप खुद देखोगे कहां तक आ रही है, यहां तक आ रही है आपकी जीवन रेखा एकदम कंप्लीट, और आगे भी देखो ये यहां पर से एक लाइन मिलते हुए नजर आ रही है। तो हो सकता है इस एज में आते आते या इस एज में आते आते आपकी जीवन रेखा बन जाए। और एक और मंगल रेखा आपकी देखो स्ट्रांगली बन के डेवलप करके आगे चल रही है, यहां पर से देखो, यहां पर से तो कवर अप कर ही ली है और यहां से भी आगे बढ़ रही है। तो यहां पर से अल्पायु नहीं डिनोट किया जाता है। ऐसे मैंने बहुत से लोगों का हाथ देखा है, पैंसठ पैंसठ सत्तर सत्तर वर्ष का कई लोगों का ऐसा मैंने हाथ देखा है, तो वो तो सत्तर वर्ष बचे तभी तो मैंने देखा। तो इस हिसाब से यहां पर से टिप्पणी करना अनुचित है और मैं अभी आपको क्लियरिटी के साथ समझाता हूं आपकी आगे की जिंदगी कैसी रहेगी। जीवन रेखा को लेकर जो प्रश्न था अभी ही क्लियर किए देता हूं मैं। तो बचपन से आपकी जिंदगी को लेकर हम चलते हैं। तो यहां पर से देखो लाइन से, ये प्रोग्रेस लाइन थी तो काफी अच्छे घर में, घर से ये लोग होते हैं। कुछ नॉर्मल दबाव था, वो नॉर्मल ही था, इसके टेंशन नहीं है ज्यादा। एक दिक्कतें आपके जिंदगी पर अट्ठारहवें वर्ष में थी, एक तकरीबन आपके उन्नीसवें वर्ष में, उन्नीसवें के बाद तकरीबन आपकी देखो प्रोग्रेस शुरू हो गई है। आपके एक, एक बाईसवें वर्ष में एक तरक्की के योग बने थे, फिर तकरीबन आपके पच्चीसवें वर्ष में थे, फिर तकरीबन सत्ताईसवें में, एक उनतीसवें में प्रगति के योग है ट्वेंटी नाइन में, और फिर तकरीबन आपके थर्टी टू ईयर्स में है, फिर तकरीबन आपके थर्टी सिक्स ईयर में आपकी थर्टी एट नहीं थर्टी सेवन ईयर में आपकी ज़िंदगी चेंज होने के बहुत अच्छे आसार है। और थर्टी नाइन ईयर्स में भी बहुत अच्छी पॉजिटिविटी मुझे दिख रही है। और थर्टी नाइन ये देख लो, फोर्टी टू ईयर्स में भी बड़ी तरक्की है, फोर्टी फोर में भी एक तरक्की का योग है, बिना किसी राहु लाइन के लिए तरक्की ही तरक्की है। और ये तकरीबन आपके फोर्टी एट ईयर्स में भी है, तकरीबन आपके फिफ्टी ईयर्स में भी एक तरक्की का योग है। और यहाँ पर से देखो फिफ्टी फोर में भी है, ये तकरीबन देखो फिफ्टी एट में भी है, ये सिक्सटी टू में भी है, यहाँ पर से भी एक मुझे लग रही है, ये तकरीबन आपके सिक्सटी सिक्स में भी है, सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सेवन में। सिक्सटी सेवन के बाद भी आपकी जीवन रेखा यहाँ से डेवलप कर रही है, ये देखो। और ये अगर नहीं भी डेवलप करती है तो ये वाला आपका जीवन रेखा कार्य करेगा, और ये मंगल रेखा तो आपकी यहाँ तक कवर हो ही गई है। और जीवन को लेके कोई विशेष टिप्पणी नहीं होती, इसके कोई प्रमाण अभी तक नहीं मिले हैं कि आप अगर 30 वर्षों में अपनी हथेली को दिखा रहे हो और अगर आपकी 30 वर्षों में यहाँ पर से जीवन रेखा टूटी हुई है तो आपकी अल्पायु है। ये बोलना भी मूर्खता है और ये सोचना भी मूर्खता है। इसलिए मूर्खता है क्योंकि रेखाएं में बहुत बदलाव आता है, साल दो साल तीन साल में भी बहुत बदलाव देखा जाता है आपकी हथेली पर।
तो यहाँ पर से इतना दूर तीस साल के बाद का डिसीजन देना तो बहुत ज़्यादा मूर्खता है, वो भी आयु को लेके। पॉजिटिव चीज़ को लेके आप बहुत ही आराम से आराम से दे सकते हो, क्योंकि प्रोग्रेस लाइन मिटती नहीं और क्लियर होती है। लेकिन नेगेटिव चीज़ों को लेकर देना तो बहुत मुश्किल है, और ये मेरे समझ से नेगेटिव तो है नहीं, क्योंकि अगर आपकी जीवन रेखा बहुत टूटी भी रहे, बहुत कमज़ोर भी रहे, तो आपकी आयु आपकी मंगल रेखा से हम डिनोट कर सकते हैं, आपकी आयु हम आपकी भाग्य रेखा से डिनोट कर सकते हैं। तो इसलिए इस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी चिंता मत करिए, और अल्प आयु को लेकर तो कभी चिंता मत करिए, क्योंकि ये किसी के हाथ में नहीं है। बहुत बड़े बड़े जीवन रेखा को भी देखा गया है, वो भी ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाते, और बहुत छोटे छोटे वाले भी बहुत सर्वाइव कर जाते। तो इस चीज़ को सोचना तो मूर्खता, और अभी तो आपकी तीस साल की आयु बची हुई है, तीस पैंतीस साल की, उस समय तक तो बहुत चेंजेस आपको खुद देखने को मिलेंगे, और आपके साढ़े दो साल में आप ऑब्जर्व करोगे वहां पर से भी आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। तो ये इनके प्रश्न थे। बाकी मैं जो आपको क्लियरिटी के साथ बता रहा हूं, अमीर तो बनेगे आप, एकदम बनोगे। कुछ ऑब्स्टेकल है उसके लिए मैं आपको कुछ रेमेडी दे दूंगा, वो आप जरूर कर लेना। बाकी जीवन रेखा आपकी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी प्रोग्रेस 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 है, तो आगे आपकी तरक्की ज़रूर होगी। जो जो पार्टिकुलरली एज मेरे द्वारा बताया गया वो आपके लिए काफ़ी सुखद साबित होगा। विवाह को लेके कुछ अड़चने बृहस्पति को लेके हमें दिख रही है, तो इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको उपाय ज़रूर दे दूंगा जो आपको करने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, जिसके आधार पर आपकी ज़िंदगी ठीक रहेगी। तो ये इनके कुछ प्रश्न थे। बाकी इनके हथेली पर पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ें थी। अभी आपके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण किया जाएगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर किया जाएगा, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। रेक्टेंगल पाम है तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी जिद्दी होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। प्लैनेट्स में काफ़ी अच्छे स्ट्रेंथ है, राजयोग कारक हथेली है पचहत्तर परसेंट, जिंदगी बहुत अच्छी बीतती है। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट तो करती ही करती है, कभी दिक्कत नहीं हुआ होगा पैसे का, कभी नहीं। ऐसे लोगों को बेसिकली पैसे का दिक्कत कभी नहीं होता। अब मन में ही पाल लो कि मुझे दिक्कत है तो वो अलग बात है। बाकी स्ट्रांग आपकी थंब, इच्छा शक्ति बहुत अच्छी, तर्क शक्ति बहुत शानदार। सेकंड फैलेंज काफ़ी अच्छा, अच्छे पद पर आप रहते हो, जाते हो। पहले लाइफ को सेट करना है, फिर बहुत कुछ करना है। एक यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी जरूर मिल जाएगी। थंब वैसे काफ़ी अच्छा है, ऊपर से थोड़ा लचीलापन है। ऐसे व्यक्ति कहीं भी किसी भी परिस्थिति में घुल मिल जाते हैं और किसी भी इन्वायरमेंट में सर्वाइव कर जाते हैं बहुत ही आराम से। तो ये इनकी थंब की बातें विशेषकर बहुत अच्छी मुझे दिख रही है। लचीले प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं आप, तो यहाँ से व्यक्तित्व भी शानदार है, सम्मान की रक्षा भी कर लेंगे और लोगों से अच्छा संबंध बना के भी रख लेंगे। फिर देखिए समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, अपने ज़िंदगी को बड़े समझदारी के तौर पर जीते हैं और साथ ही साथ लाइफ पर आगे बढ़ते हैं। फिंगर पे कई लाइन से इंसान बहुत दिल के अच्छे, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं। मिलन सम, मिलन सौ मिलनसार पर्सनैलिटी आपकी, ऐसे व्यक्ति बड़े मिलनसार स्वभाव के होते हैं।
बाकी अगर फिंगर पर देखो तो चक्र, तो सूर्य पे एक चक्र है, हिम्मती है, इनिशियल सक्सेस को दर्शाती है। और बाकी बृहस्पति पर चक्र, तो इंसान ज्ञानी है, बेसिकली ये गवर्नमेंट जॉब में टीचर है, तो यहाँ से बृहस्पति पर चक्र इस चीज़ का डिनोशन जरूर कर रहा था। बाकी यहाँ से दबाव, यहाँ से उबार, व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा हिम्मती, ये हल्का टिंड कर रहा है, धार्मिक भी है, सन सैटर्न के अटैचमेंट है, तो व्यक्ति नियमित रूप से अपनी ज़िंदगी को जिएंगे। बुध फिंगर बड़ी है तो सॉलिड प्रोफेशन आपने अपने लिए चुना है, टीचर का प्रोफेशन आप पे सूट करता है और आपके लिए काफ़ी सटीक है। फिंगर काफ़ी लंबी सीधी है, इस केस में व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव पर्सन होते हैं, क्रिएटिविटी हद से ज़्यादा दिखती है। ये चीज़ क्लियर हो गया। बाकी चलिए प्लैनेट्स पर, बृहस्पति यहाँ से दबाव इनिशियल अनसक्सेस को दर्शाती है या फिर इनिशियल स्ट्रगल को दर्शाती है, वैवाहिक जीवन में थोड़े प्रॉब्लम्स को दर्शाती है, विवाह विलंब से होना, थोड़ी अनबन चलनी, हाँ, इसके रिगार्डिंग मैं आपको उपाय दे दूंगा। बाकी कुछ आपके स्क्वायर डेवलप तो कर रहे हैं, फिलहाल अभी इसमें टाइम है, बनेगा तो बेनिफिशियल है। बाकी बृहस्पति अच्छी है आपके छब्बीसवें साल के बाद, कार्य क्षेत्र को आप जरूर से बढ़ा पाएंगे, नो डाउट। फिर देखिए यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती, ज़िंदगी का लास्ट तक भाग्य रेखा, भाग्य का साथ आपको मिल रहा है। यहाँ से भी एक आपकी बढ़ रही है जो कि आपके विदेशी धरती से धन लाभ की तरफ इशारा करा रही है। यहाँ पर से व्यक्ति की यात्राएं बड़ी लंबी होती हैं और बड़ी सुखद होती है और कहीं ना कहीं फॉरेन सेटलमेंट या फिर ट्रैवल के योग ज़रूर बनते हैं। हालांकि ट्रैवल ही आपका होगा, सेटलमेंट क्यों होगा। यहाँ पर से देखो दो लाइंस बनी हुई हैं, इसका मतलब है भाग्य का साथ आपके लाइफ तक लास्ट तक मिलना है, नो डाउट। फिर देखिए लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है, दिमाग के बहुत ज़्यादा शानदार है आप, इसमें कोई संदेह नहीं है। बाकी एक सूर्य रेखा बहुत खतरनाक है, एक सूर्य रेखा और सी बन रही है और यहाँ पर से कुछ हल्का सा मुझे लगा बन रहा है ये वाला। फिलहाल अभी इसमें थोड़ा टाइम है, क्लैरिटी के साथ नहीं बनी, अगर ये बनेगी तो अच्छा फल देगी। फिशनुमा आकृति अभी बनने में समय है। बाकी सूर्य रेखा एक अच्छी एक सोर्स ऑफ इनकम को दर्शाती है, एक और सूर्य रेखा आगे बढ़ रही है, प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग सुख को भी दर्शाती है। ज़्यादा डाइवर्ट नहीं होता है ऐसे लोगों का मन, एक जगह ये लोग आ, मतलब अपने माइंड को कंसंट्रेट आराम से कर सकते हैं। सन मरकरी काफ़ी अच्छी है, बुद्धि विवेक के काफ़ी बढ़िया व्यक्ति हो आप। सूर्य बुध का उभार लेना ही इस चीज़ का परिचय कराता है सरकारी क्षेत्र से धन लाभ। बुध अच्छा है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले हो। सूर्य अच्छा है, नेम फेम तो मिलना ही मिलना है। इस चीज़ आपने समझ लिया। साफ सुथरा आते लिए बहुत खुशी की बात है, इंसान के ज़िंदगी पर ज़्यादा परेशानी नहीं रहती। ज़बरदस्त मंगल है, ज़बरदस्त, बिल्कुल परफेक्ट व्यक्ति जमीन जायदाद का सुख अपने ज़िंदगी पर पाते ही पाते। जमीन में इन्वेस्ट करना इनके लिए सोने के समान है। मंगल अच्छा, आयु दीर्घायु है और साथ ही साथ स्वस्थ जीवन व्यतीत करेंगे। चूंकि बुध रेखा हल्की टूटी टूटी सी थी तो यहाँ पर से हल्की पेट की परेशानी को दर्शाती है वो नॉमिनल अमाउंट में, लेकिन मंगल अच्छा है तो ओवर पराक्रमी व्यक्ति हैं आप।
फिर देखिए हार्ट लाइन, हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी इमोशनल है, जिससे एक बार अटैच्ड होंगे उससे दूर जाना बहुत मुश्किल रहेगा। ऐसे अगर देखा जाए जनरली तो हार्ट लाइन बहुत अच्छी है। विष्णु योग का फॉर्मेशन है, व्यक्ति रूटीन को फॉलो करने वाले हैं। ये जितने लाइन्स है ना, ये इमोशनल टच को दर्शानी है। व्यक्ति इमोशनल तो होते हैं लेकिन बहुत कम लोगों के लिए। बाकी आपके ट्रायंगल्स मौजूद है जो कि इसकी नेगेटिविटी को दूर सी कर रही हैं, जो भी हल्की फुल्की सी भी है। हार्ट लाइन वैसे काफी शानदार है, माइंड रेखा अच्छी है, यही एक प्रॉब्लम थी बयालीसवें वर्ष के बाद तो काफी शानदार है। उसके पहले की माइंड रेखा अच्छी थी, कोई टेंशन नहीं था। इस पार्टिकुलरली एजेस में दिक्कत को दर्शा रही है, तो इसके रिगार्डिंग उपाय नेसेसरी है, एकदम कंपलसरी है। बाकी देखो तो बैलेंसिंग डिस्टेंस काफी अच्छे, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, इसमें तो कोई डाउट नहीं, लेकिन ये प्रॉब्लम जो है ना, ये तो परेशान करेगी आपको। तो बस आप निश्चिंत रहिए, सही जगह पर आपको उपाय दे दिया जाएगा। स्ट्रांग आपकी चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा, माइंड तो काफी ब्रॉड है आपका, साथ ही साथ लोगों से अच्छा संबंध, और बेसिकली कुछ यात्राएँ के योग आ रहे, बड़े यात्राओं के योग है। और बाकी चंद्रमा अच्छी है तो यहाँ पर से पैसे के फ्लो अच्छी बनी रहती है, पर्सनैलिटी बहुत अच्छी होती है, और लोगों से जुड़ा हुआ कार्य, कपड़ों से, गारमेंट से, बुटीक से, साथ ही साथ खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य में आपको तरक्की मिलेगी, क्योंकि शुक्र भी आपका प्रबल है। तो ये आपने समझ लिया। बाकी एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन है, आकस्मिक धन लाभ को दर्शाती है, यहाँ से भी कुछ यात्रा के लाइन्स है। और फेट लाइन काफी शानदार है, फेट लाइन तो सक्रिय आपके सोलह वर्ष के बाद ही हो गई थी, और एक ब्रांचेस यहाँ भी तो और सपोर्ट ही कर रही थी, और जबरदस्त फेट लाइन छत्तीस तक तो कमाल कर गई, छत्तीस के बाद भी धमाल कर गई, और आगे भी एकदम जानदार जानदार। और एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग डेवलप करने, फिलहाल तो अभी इसमें टाइम है, डेवलपिंग नहीं है ये हुआ। यहाँ से एक जरूर आपके ट्रायंगल सा बन रहा है, ये भी प्रॉपर्टी को दर्शाती है, जो कि पचपनवें वर्ष के बाद है। हालाँकि ये बन जाएगी जो छत्तीसवें वर्ष के बाद ही डेवलप करेगी, फिलहाल अभी किया नहीं है, लेकिन प्रॉपर्टी आप बना पाओगे क्योंकि मंगल आपकी अच्छी है। तो पूर्णतः अड़तीस साल या चालीस साल के बाद प्रॉपर्टी बनाने के अच्छे योग है। ये चीज आपने समझ लिया, चूंकि एक प्रॉपर्टी तो बनती है, ये बनती है, ये योग अगर क्लियर कट होते हैं तो प्रबलता आ जाती है। यहां पर से मंगल अच्छी है आपकी तो प्रॉपर्टी तो बनाओगे ही बनाओगे, और ये भी कंफर्म आने वाले दो तीन साल में ये लाइंस भी बन जाएगी, नो डाउट। ये चीज आपने समझ लिया। बाकी स्ट्रांग शुक्र है, शादी के बाद की भाग्योदय स्ट्रांग शुक्र पे मनी मैनेजमेंट के लाइंस, तो पैसे कमाने में माहिर, लग्जरी का सुख इनको चाहिए। कुछ टेंशन के लाइन है तो प्रारंभिक स्ट्रेस को दर्शाती है। बाकी कुछ स्क्वायर्स भी हैं जो कि आपके लग्जरी के सुख को दर्शाती है, लाइंस भी हैं जो कि आपको लग्जरी लाइफ प्रदान करती हैं, और यहाँ से भी लग्जरी सुख के लाइंस है तो बहुत अच्छी बात है। और शुक्र काफ़ी प्रधान अवस्था में, चूंकि बहुत इन्होंने खींच के लिया इसलिए ऐसा फील हो रहा है। ऐसे व्यक्ति अच्छा ही करते लाइफ पर, पर्सनैलिटी अच्छी होती, जिंदगी बहुत ऐसो आराम में बीतती, लग्जरी में बीतती है, नो डाउट। फिर देखिए स्ट्रांग मार्स है, पराक्रमी बहुत ज़्यादा, और कुछ ट्रायंगल स्क्वायर्स है, सॉरी यहाँ पे स्क्वायर्स है, यहाँ भी हल्की से लग रही है हमें। तो यहाँ पर से क्या होता है ना, इंसान प्रॉपर्टी के सुख को पाते हैं, नो डाउट। मंगल अच्छा है तो ओवर पराक्रमी, पराक्रम का तो कोई कमी नहीं। थोड़ा बहुत टेंशन लोगे आप नॉमिनल अमाउंट में, बाकी मंगल रेखा और जीवन रेखा काफ़ी काफ़ी एक्यूरेट है आपके हथेली पर, काफ़ी अच्छी है। तो इस बेसिस पर आपकी ज़िंदगी तो अच्छी बीतनी है, नो डाउट। और आयु दीर्घायु ही है, और आयु को लेकर तो हमेशा पॉजिटिव ही रहो, नेगेटिव मत रहो। तो ये इनके जीवन रेखा, माइंड रेखा, हार्ट लाइन के विषय में था। बुद्ध रेखा फ़िलहाल हल्की टूटी टूटी है, डेवलप कर रही है। यहाँ पर से हल्की पेट की परेशानी को दर्शाती है। बाकी अगर ये बनेगी तो बहुत अच्छा फल देगी आपको, बनने वाले स्टेज में तो है। ये क्लियर हो जाए तो गजब का मनी ट्रायंगल बनाएगी, गजब का। और ये बनी जानी है आगे, बनना ही है, ये चीज़ तो मुझे दिख ही रहा है। और कुछ इरिटेशंस के लाइन है तो व्यक्ति को गुस्सा थोड़ा जल्दी आ सकता है, गुस्सा कम करो, आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ इस तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।